दोस्तों, Tata POWER SHARE एक ऐसा शेयर है, अभी तक तो मल्टीबैगर रिटर्न दे चुका है और आगे चलकर भी ये स्टॉक आपको बहुत ही ज़्यादा मल्टीबैगर रिटर्न दे सकता है, क्योंकि दोस्तों ये कंपनी का बिजनेस जिस तरह शानदार है और फंडामेंटल भी उसी तरह शानदार है। दोस्तों, अगर इस स्टॉक में आप इन्वेस्टेड हो या फिर इस स्टॉक में फ्रेश इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो तो दोस्तों इसी वीडियो को ज़रूर देखिए, क्योंकि दोस्तों इसी वीडियो पर आपको इस स्टॉक के बारे में फंडामेंटल Analysis करेंगे और दोस्तों आपको लॉन्ग टर्म के लिए कैसा रहने वाला है तो उसके ऊपर दोस्तों आपको इन्फॉर्मेशन देंगे। दोस्तों वीडियो पे बने रहिए और दोस्तों अगर चैनल पे नए हो तो प्लीज़ दोस्तों ये चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल का आइकन प्रेस करके ऑल का ऑप्शन सेलेक्ट कर लीजिए, ताकि दोस्तों जब भी हमारे चैनल पर नए वीडियो बने तुरंत ही आपको नोटिफिकेशन मिले। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले अगर ये कंपनी के रिटर्न को देखें तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो एक हफ्ते और एक महीने और तीन महीने में स्टॉक अभी फिलहाल नेगेटिव रिटर्न में चल रहा है। लेकिन दोस्तों एक साल और तीन साल की बात करें तो यहाँ पर दोस्तों स्टॉक अभी तक बहुत ही अच्छा रिटर्न दे चुका है। और वहीं दोस्तों अगर इनके ऑल टाइम पर देखें तो ऑल टाइम पर दोस्तों आपको यहाँ पर भी बहुत ही अच्छा रिटर्न देखने को मिलेगा। यहाँ पर 2000% के ऊपर रिटर्न बना के दे चुका है। और यहाँ पर अगर इनके चार्ट को देखोगे, चार्ट में जो यहाँ पर ब्रेकआउट हुआ था तो उसके बाद स्टॉक में लगातार रैली कंटिन्यूस था। तो अभी फिलहाल स्टॉक में एक प्रॉफिट बुकिंग आ रहा है, लेकिन दोस्तों ऑल टाइम के लिए स्टॉक बहुत ही अच्छा रिटर्न देने वाला है और आगे आपको बहुत ही अच्छा मल्टीबैगर रिटर्न दे सकता है। तो दोस्तों अगर इस स्टॉक में आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो तो इसमें ज़रूर इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। तो आगे दोस्तों आपको टेक्निकली भी बताएंगे और उससे पहले दोस्तों इस स्टॉक की फंडामेंटली पर देखें तो यहाँ पर दोस्तों फर्स्ट ऑफ ऑल ये कंपनी की प्रोडक्टिविटी की बात करें तो यहाँ पर दोस्तों पावर पोर्टफोलियो में कंपनी जो पावर प्रोड्यूस कर रही है, यहाँ पर company thermal, hydro, renewable, W H R power project के जरिए कंपनी पावर प्रोड्यूस कर रही है। जहाँ पर दोस्तों कंपनी का जो टोटल प्रोडक्ट कैपेसिटी है तो यहाँ पर 12,808 मेगावाट की कंपनी का पावर प्रोड्यूस कैपेसिटी है। जहाँ पर दोस्तों अगर इनके प्रोडक्शन की सेगमेंट को देखोगे तो यहाँ पर थर्मल पावर से कंपनी की 69% जनरेट होता है और सोलर से 14% और विंड से 7% और हाइड्रो से 7% और वेस्ट हीट रिकवरी से 3%। तो यहाँ पर दोस्तों कंपनी का बिजनेस बहुत ही अच्छा है और ये कंपनी पावर सेक्टर के ऊपर काम कर रही है। जैसे कि दोस्तों आपको पता ही होगा रिन्यूएबल एनर्जी का आगे चलकर कितना ज़्यादा डिमांड पर रहने वाला है। तो यहाँ पर दोस्तों कंपनी उसी के ऊपर काम कर रही है और, और कंपनी का विजन भी बहुत ही अच्छा है, जो कि दोस्तों आगे बताएंगे। और दोस्तों यहाँ पर अगर देखें कंपनी का own 4000 megawatt ultra mega power project at Mundra based on super critical coal technology, तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो। और यहाँ पर दोस्तों 31% टोटल कैपेसिटी और 45% थर्मल कैपेसिटी से होता है। और कंपनी का दोस्तों विजन की बात करें तो यहाँ पर दोस्तों कंपनी 2025 तक clean and green energy capacity में 16% एक्सपांड करने वाला है और 2013 तक यहाँ पर 80% की एक्सपांड हो सकता है। तो दोस्तों यहाँ पर कंपनी का प्रोजेक्ट कार्बन न्यूट्रलिटी से टोटली काम कर रही है, जो कि 2015 तक ये फुलफिल करने वाला है। और यहाँ पर दोस्तों कंपनी का वैल्यू चेन की बात करें तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो Company thermal and renewable energy sources से इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन कर रहा है, जहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन इलेक्ट्रिसिटी और अदर सर्विस लाइक यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो E P C O and M E T C ये सब सर्विसेज है। और दोस्तों जनरेशन सेगमेंट में भी देख सकते हो 37 परसेंट रेवेन्यू जनरेट होता है। यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो और रिन्यूएबल सेगमेंट से 16 परसेंट रेवेन्यू जनरेट होता है और ट्रांसमिशन और डिस्ट्रीब्यूशन से 46 परसेंट रेवेन्यू जनरेट होता है। और दोस्तों यहाँ पर कंपनी का रिटेल कस्टमर जो है थ्री मिलियन और 12 million after acquisition of stake Odisha distribution business. तो दोस्तों उड़ीसा में भी एक कंपनी आने के बाद 12 मिलियन रिटेल कस्टमर बढ़ चुके हैं। तो अदर्स में दोस्तों यहाँ पर कंपनी का रेवेन्यू वन परसेंट देखने को मिल रहा है। और वहीं पर दोस्तों आगे कंपनी की फोकस को अगर देखोगे, आगे कंपनी बहुत सारे सेगमेंट के ऊपर फोकस कर रहा है। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो solar rooftop, solar pumps, microgrids, EV charging, energy service, home automation, floating solar and others. तो यहाँ पर दोस्तों कंपनी ये सब सेगमेंट के ऊपर भी आगे चलकर काम करने वाला है। तो दोस्तों ओवरऑल कंपनी का फंडामेंटल आगे बहुत ही अच्छा होने वाला है और कंपनी बिजनेस भी बहुत ही शानदार कर रहा है। तो इसीलिए दोस्तों अभी फिलहाल स्टॉक में जो गिरावट हो रहा है और इसी प्राइस के अंदर दोस्तों हो सके तो कुछ एकोमुलेट कर लो, आगे इसका प्राइस जो है बहुत ही ऊपर तक जाने वाला है। तो यहाँ पे दोस्तों स्टॉक की फंडामेंटली देखें तो फंडामेंटली भी दोस्तों यहाँ पर देखोगे कंपनी का जो मार्केट वैल्यूएशन है वो बहुत ही अच्छा देखने को मिलेगा, सेवेंटी थ्री थाउजेंड करोड़ के ऊपर है। और करंट प्राइस अभी टू थ्री वन पे और करंट प्राइस अभी टू थर्टी वन पे देखने को मिल रहा है, जो कि एक अच्छा प्राइस है। और फिफ्टी टू वीक का हाई लो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो और स्टॉक का पी भी अच्छा है, इतना महंगा भी नहीं है। और बुक वैल्यू यहाँ पर सिक्सटी सिक्स है। और कंपनी डिविडेंड भी देती है, यानी कि यहाँ पर आपको एक अच्छा रिटर्न के साथ साथ एक डिविडेंड का भी प्रॉफिट मिलेगा। और वहीं दोस्तों प्रमोटर का होल्डिंग भी इसमें अच्छा है और प्लेज परसेंटेज अभी one point four zero percent है। और दोस्तों डेप्ट मनी यहाँ पर कंपनी के ऊपर थोड़ा ज़्यादा देखने को मिलेगा, क्योंकि कंपनी एक अच्छा खासा बिजनेस कर रहा है। तो इसके चलते ऐसे कंपनी के ऊपर थोड़ा बहुत बोरिंग मनी रहता है, तो इसको आप इग्नोर करके चल सकते हो। और दोस्तों आगे कंपनी की फाइनेंशियल स्टेटस को अगर देखें, जो कि हर एक कंपनी के लिए एक अहम पैरामीटर होता है, तो यहाँ पर दोस्तों कंपनी का सेल्स और प्रॉफिट को देख सकते हो, जो कि यहाँ पर आपको एक इंक्रीजमेंट ही देखने को मिलेगा। यहाँ पर दोस्तों मार्च 2019 से और दिसंबर 2021 तक देख सकते हो, लगातार यहाँ पर कंपनी का जो सेल्स है क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे इंक्रीजमेंट होता हुआ देखने को मिल रहा है। और जहाँ पर नेट प्रॉफिट भी कंपनी बहुत ही अच्छा शानदार कर रही है, लेकिन दोस्तों आगे चलकर कंपनी का जो ये फाइनेंशियल स्टेटस है वो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होते हुए देखने को आपको मिलेगा। तो ये स्टॉक के ऊपर दोस्तों आप जरूर कंसीडर करें। और यहाँ पर दोस्तों अगर इनके ईयरली स्टेटस पर देखें तो ईयरली स्टेटस पर भी आपको बहुत ही अच्छा सेल्स के साथ साथ एक बहुत ही अच्छा प्रॉफिट भी देखने को मिलेगा। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो, यहाँ पर 2010 से 2021 तक इनका सेल्स और नेट प्रॉफिट को देख सकते हो, जहाँ पे कंपनी का बहुत ही अच्छा प्रॉफिट होता हुआ देखने को मिलेगा। और वहीं पर दोस्तों कंपनी का ओपीएम भी बहुत ही अच्छा है, यानी कि मेन बिजनेस से इनका बहुत ही अच्छा रेवेन्यू जनरेट होता है, बहुत ही अच्छा प्रॉफिट होता है। और यहाँ पर दोस्तों कंपनी की बैलेंस शीट को अगर देखोगे तो यहाँ पर फिलहाल कंपनी का जो बोरिंग मनी है वो थोड़ा ज़्यादा देखने को मिलेगा और वहीं पे रिजर्व मनी जो है वो फिलहाल कम देखने को मिलेगा। तो ये पैरामीटर को दोस्तों आप इग्नोर कर सकते हो, क्योंकि टाटा का मैनेजमेंट है ऐसे भी दोस्तों टाटा का तीन शेयर के ऊपर आप ज़रूर कंसीडर करिएगा। एक है Tata POWER, एक है टाटा मोटर और एक है टाटा केमिकल। ये तीनों स्टॉक आपके पोर्टफोलियो में ज़रूर शामिल करिएगा, क्योंकि फंडामेंटल ये स्टॉक बहुत ही अच्छे हैं और कंपनी का बिजनेस भी बहुत ही शानदार है। तो आगे दोस्तों शेयर होल्डिंग पैटर्न को अगर चेक करें तो यहाँ पर दोस्तों आपको एफआईआई का टेन परसेंट भी स्टेक देखने को मिलेगा और डीआईआई का भी 15 परसेंट का स्टेक देखने को मिलेगा। शेयर होल्डिंग पैटर्न भी बहुत ही अच्छा है, एफआईआई और डीआईआई मेजोरिटी स्टेक ले रखे हैं। हालांकि दोस्तों यहाँ पर एफआईआई का स्टेक में थोड़ा डिक्रीजमेंट होता हुआ देखने को मिलेगा और डीआईआई का भी स्टेक थोड़ा डिक्रीजमेंट होता हुआ देखने को मिलेगा। लेकिन दोस्तों यहाँ पर अगर देखोगे प्रमोटर जो है अपने स्टेक को लगातार इंक्रीजमेंट कर रहे हैं और आगे चलकर भी प्रमोटर अपने स्टेक को फिर से एक अच्छे खासे रेंज तक लाने वाले हैं। तो इस स्टॉक के ऊपर ज़रूर फोकस करिएगा और इस स्टॉक में आप इन्वेस्टमेंट करिएगा। आगे इस शेयर का प्राइस बहुत ही ऊपर तक जा सकता है, जा सकता है नहीं दोस्तों ज़रूर जाने वाला है, क्योंकि Tata POWER जिस तरह काम कर रहा है और आगे भी ईवी सेक्टर का मोटर व्हीकल आने वाला है तो उसके ऊपर दोस्तों टाटा मोटर का फ़ायदा होने वाला है और उसके चलते ईवी स्टेशन जो लगवाएंगे तो उसके ऊपर भी ये कंपनी का ज़रूर फ़ायदा होने वाला है। तो यहाँ पर दोस्तों स्टॉक को आप एक्युमुलेट कर सकते हो। और दोस्तों यहाँ पर अगर इनके टेक्निकली बात करें तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो स्टॉक यहाँ पर 50 डे मूविंग एवरेज को लगभग एक सपोर्ट करके जा रहा था, लेकिन दोस्तों यहाँ पर 50 डे मूविंग एवरेज से स्टॉक ब्रेकडाउन ले चुका है और अभी फिलहाल दोस्तों एक रिवर्सल देखने को मिलता है। और दोस्तों आगे भी ये स्टॉक में फिर से रैली बनेगा। और यहाँ पे दोस्तों अगर इनके डेली कैंडल पर देखोगे, यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो स्टॉक में एक तेजी होने के बाद यहाँ पर एक स्टॉक कंसोलिडेशन पर है, इसी रेंज के अंदर ट्रेड कर रहा है और जिस दिन दोस्तों इसी रेंज को ब्रेक करेगा फिर से उसी दिन स्टॉक में एक नई रैली बनता हुआ देखने को मिलेगा। तो अभी फिलहाल दोस्तों स्टॉक में खरीदारी कर सकते हो। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। आज के वीडियो में दी गई जानकारी सिर्फ आपके एजुकेशनल पर्पजेज के लिए है और ये स्टॉक में दोस्तों कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने ओर से अच्छे से एनालिसिस करें और आपके financial advisor से कंसल्ट करें। तो दोस्तों मिलते हैं और एक नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।